आप देख रहे हैं BHBC News.
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ शिखा कौशिक। नए साल 2021 का आगाज हो चुका है। इस साल से सभी को काफी उम्मीदें हैं। साल 2020 को कोई भी याद नहीं करना चाहता, क्योंकि पिछले साल कोरोना वायरस ने दुनिया भर को अपनी चपेट में ले लिया। इसके कारण अर्थव्यवस्था बेपटरी हो गई। दुनिया भर में लाखों लोगों की मौत हो गई तो कहीं लाखों लोगों से रोजगार छिन गया और करोड़ों लोग भुखमरी की कगार पर पहुंच चुके हैं। वहीं 2021 उम्मीद का उजियारा लेकर आया है। भारत को जल्द ही कोरोना वैक्सीन मिलने वाली है, जिससे हम आघात दुश्मन के खिलाफ लड़ाई को प्रभावी तरीके से लड़ेंगे और जीत हासिल करेंगे। आज कोरोना वैक्सीन को आपात मंजूरी देने के लिए केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन की बैठक होनी है। दूसरी ओर नए साल पर घरेलू शेयर बाजार की शुरुआत बढ़त पर हुई है। इसके अलावा दिसंबर 2020 में पिछले छह महीने की तुलना में कोरोना के सबसे कम मामले सामने आए। इससे पता चलता है कि देश वायरस के खिलाफ लड़ाई सही दिशा में लड़ी जा रही है। 2 जनवरी को पूरे देश में कोरोना वैक्सीन का ड्राई रन किया जाएगा। वहीं आज वैक्सीन के आपात इस्तेमाल को लेकर अहम बैठक हो रही है। भारत सरकार की केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन के विशेषज्ञों की समिति Pfizer और ऑक्सफोर्ड सहित कई टीकों के आपात इस्तेमाल की मंजूरी को लेकर बैठक में फैसला लिया जाएगा। ये बैठक ऐसे समय पर हो रही है जब ब्रिटेन ने Oxford vaccine को और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने Pfizer को आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। विशेषज्ञों की समिति Covishield और Covaxin के आपात इस्तेमाल की इजाजत देने पर विचार करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को गुजरात के राजकोट में एम्स अस्पताल की आधारशिला रखी। इस मौके पर उन्होंने देशवासियों को संबोधित करते हुए कहा कि नया साल 2021 इलाज की आशा लेकर आ रहा है। भारत में वैक्सीन को लेकर हर जरूरी तैयारी चल रही है। उन्होंने कहा कि वैक्सीन को मंजूरी मिलने के बाद देश में बड़ा टीकाकरण अभियान चलाया जाएगा। प्रधानमंत्री ने कहा, साल 2020 में संक्रमण की निराशा थी, चिंताएं थी, चारों तरफ सवालिया निशान थे, लेकिन 2021 इलाज की आशा लेकर आ रहा है। वैक्सीन को लेकर भारत में हर जरूरी तैयारियां चल रही हैं। देश में कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। वहीं संक्रमण का ग्राफ तेजी से नीचे जा रहा है। वायरस के आंकड़े बता रहे हैं कि नए साल पर कोरोना कमजोर हो गया है। दिसंबर 2020 में पिछले छह महीने की तुलना में कोविड 19 के सबसे कम मामले सामने आए। वहीं मई के बाद दिसंबर में सबसे कम मरीजों की मौत हुई। जून 2020 के बाद पहली बार ऐसा हुआ कि देश में कोरोना के मामले 10 लाख से कम रहे हों। भारत 1 जनवरी से अस्थायी सदस्य के तौर पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में शामिल हो गया है। भारत दो साल तक इसका सदस्य रहेगा। भारत का अंतर्राष्ट्रीय संस्था के सदस्य बनने का फ्रांस ने स्वागत किया।
भारत में फ्रांसीसी राजदूत इमैनुअल लेनिन ने कहा, हम अंतर्राष्ट्रीय कानून को बनाए रखने, आतंकवाद से लड़ने और बहुपक्षवाद का बचाव करने के लिए कंधे से कंधा मिलाकर काम करने के लिए उत्सुक हैं। इसके लिए हमें यूएनएससी में उस सुधार की भी आवश्यकता है, जिससे भारत को एक स्थायी सदस्यता मिल सके। अभी के लिए सिर्फ इतना ही, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
रोज की ताज़ा खबरें सुनने के लिए सब्सक्राइब करें BHBC News channel. साथ ही रोज के नोटिफिकेशन जानने के लिए दबाएं बेल आइकन। साथ ही हमें अपनी राय देने के लिए हमारी वीडियो पर कमेंट करके बताएं और वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप देख रहे हैं BHBC News.